नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News पर 20 नवंबर बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मंगलवार को कहा कि अगले 10 वर्षों में भारत की आपराधिक न्यायिक प्रणाली दुनिया में सबसे आधुनिक, वैज्ञानिक और तेज गति वाली होगी। शाह ने गुजरात के गांधीनगर में पचासवें अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान सम्मेलन के स्वर्ण जयंती समारोह को मुख्य अतिथि के रूप में संबोधित किया। गृहमंत्री ने इस अवसर पर कहा कि अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस के बिना पुलिसिंग और सुरक्षा व्यवस्था को प्रासंगिक रखना संभव ही नहीं है। पुलिस विज्ञान कांग्रेस अपराध के खिलाफ लड़ाई के हमारे पूरे तंत्र को प्रासंगिक रखने के लिए है। श्री शाह ने कहा कि हमें नए सिरे से इसके स्वरूप, सहभागिता, इनपुट लेने की पद्धति, अनुसंधान और विकास को पुलिस स्टेशन से नीचे बीट कांस्टेबल तक पहुंचाने की व्यवस्था करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि इस पर समग्रता से विचार करने का समय आ गया है। राजस्थान में देवली उनियारा सीट पर उपचुनाव की वोटिंग के दौरान निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा द्वारा एसडीएम अमित कुमार चौधरी को थप्पड़ मारने के बाद समरावता गांव में हुई हिंसा को लेकर मामले में बड़ी खबर सामने आई है। इस घटना को लेकर भजनलाल सरकार के मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने मंगलवार को समरावता गांव के प्रतिनिधि मंडल के साथ गृह राज्य मंत्री जवाहर सिंह बेढम से मिलने उनके आवास पर पहुंचे, जहां उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि ग्रामीणों ने सरकार के सामने अपनी चार मांगे रखी थी। इन सभी मांगों को मान लिया गया है। दरअसल प्रेस कॉन्फ्रेंस में किरोड़ी लाल मीणा ने कहा कि हमारा मन बन गया है, हम इनके हर तरह के नुकसान की भरपाई करेंगे। एक असेसमेंट रिपोर्ट बनाई जाएगी जिसमें किसका कितना नुकसान हुआ है इसका जिक्र होगा। इस रिपोर्ट के आधार पर ही लोगों के इलाज, मकान और वाहन में हुई नुकसान की भरपाई की जाएगी। नौ निर्दोष लोगों को छोड़ दिया गया है। वहीं पैंतीस बाइक, सात कार का नुकसान हुआ। इसमें पुलिस के भी वाहन शामिल हैं। इनकी संभागीय आयुक्त जांच करेगा, जिसके लिए सीमित समय में लोगों को न्याय मिल सके। भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सामान्य स्थिति की बहाली के बाद दोनों देशों के बीच सीधी उड़ानें और अगले वर्ष से कैलाश मानसरोवर यात्रा शुरू करने पर सैद्धांतिक सहमति बनी है। दोनों पक्षों के बीच जिन कदमों को उठाने के बारे में चर्चा हुई, उनमें कैलाश मानसरोवर यात्रा, तीर्थ यात्रा को फिर से शुरू करना, सीमा पार नदियों पर डेटा साझा करना, भारत और चीन के बीच सीधी उड़ानें और मीडिया आदान प्रदान शामिल थे। विदेश मंत्री एस जयशंकर और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के राजनीतिक ब्यूरो के सदस्य तथा विदेश मंत्री वांग यी के बीच जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के मौके पर ब्राजील के रियो दी जेनेरो शहर में मुलाकात के दौरान दोनों देशों के बीच संबंध सामान्य बनाने के लिए विभिन्न मुद्दों पर सार्थक चर्चा हुई। राजस्थान में जयपुर में नगर निगम ग्रेटर जयपुर द्वारा छह स्थानों पर लाल कोठी सब्जी मंडी, 80 फुट रोड महेश नगर, थड़ी मार्केट मानसरोवर, मुरलीपुरा सब्जी मंडी, जगतपुरा सब्जी मंडी एवं जनता स्टोर मार्केट बापू नगर में निःशुल्क क्लॉथिंग वेडिंग मशीन स्थापित की जा चुकी है। निगम के उपायुक्त ओम प्रकाश थानवी ने मंगलवार को बताया कि क्लॉथ वेडिंग मशीन के माध्यम से पांच रुपए में आम जन को कपड़े के थैले उपलब्ध कराए जा सकेंगे। ये थैले ग्रामीण महिलाओं द्वारा बनाए जाते हैं, जिसमें उन्हें संबल भी मिला है। उन्होंने बताया कि ये मशीन सोलर चालित है, इसमें बिजली का कोई उपयोग नहीं है। इन्हें ऊर्जा की किफायत के लिए सौर पैनलों से युक्त किया गया है। इन मशीनों से केवल डिजिटल भुगतान के माध्यम से कपड़े का थैला प्राप्त किया जा सकता है।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हो रहे डीप फेक वीडियो पर लोगों को चेतावनी दी है। आरबीआई ने कहा कि फेक वीडियो से हमारे अधिकारियों का फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट एडवाइस देते दिखाया जा रहा है। आरबीआई ने कहा कि हमारे अधिकारियों को स्कीम के लॉन्च या सपोर्ट करते हुए दिखाया जा रहा है। आरबीआई ने कहा, हमारे अधिकारी ऐसी किसी स्कीम में शामिल नहीं हैं। आरबीआई ऐसे किसी फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट की सलाह नहीं देता। जोधपुर के बहुचर्चित अनीता हत्याकांड में राजस्थान सरकार ने परिवारजनों के अधिकतर मांगों को मान लिया है। ओसियां विधायक भैराराम सियोल ने कुड़ी भक्तासनी के तेजा मंदिर में एक प्रेस वार्ता के दौरान बताया कि सरकार की ओर से इस हत्याकांड की सीबीआई से जांच का भरोसा दिया गया है। उन्होंने बताया कि परिजनों को इक्यावन लाख रुपए की सहायता राशि देने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही डीसीपी और थाना अधिकारी को भी हटाने पर सहमति बनी है। पीड़ित परिवार के एक सदस्य को संविदा पर नौकरी दी जाएगी। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने मंगलवार को आगामी शीतकालीन सत्र से पहले संसद भवन परिसर में विभिन्न व्यवस्थाओं और सुविधाओं का निरीक्षण किया। बिरला ने लोकसभा कक्ष, गलियारे, लॉबी, प्रतीक्षा कक्ष, मीडिया सुविधा केंद्रों और अन्य प्रमुख क्षेत्रों का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने बताया कि शीतकालीन सत्र के दौरान संसद भवन परिसर में कई महत्वपूर्ण कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इसमें संविधान दिवस, डॉक्टर बी आर अंबेडकर का महापरिनिर्वाण दिवस और संसद पर हुए हमले की वर्षगांठ शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करने जैसे समारोह शामिल हैं। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने मंगलवार 19 नवंबर को गैंगस्टर लॉरेंस के सीआईडी खरड़ में हुए टीवी इंटरव्यू के मामले में सुनवाई हुई। अदालत ने इस मामले में सख्त रवैया अपनाया है। अदालत ने कहा कि इस मामले में जिम्मेदार मोहाली के तत्कालीन एसएसपी को कार्रवाई क्यों नहीं की गई, उन्हें सस्पेंड किया जाए। अदालत ने कई सवाल सरकारी वकील से पूछे। साथ ही कहा कि अगली सुनवाई तक जिम्मेदार अफसरों पर कार्रवाई की जाए, वरना 2 दिसंबर को इस मामले में गृह विभाग के सचिव को पेश होना होगा। इस दौरान जब अदालत में सुनवाई हुई तो अदालत ने पूछा कि इस मामले में जिम्मेदार मोहाली के तत्कालीन एसएसपी पर क्या कार्रवाई की है, उन्हें सस्पेंड क्यों नहीं किया गया, एक अधिकारी को प्रोटेक्ट क्यों किया जा रहा है। अदालत में सरकार के वकील ने कहा कि सरकार ने अधिकारी को शोकॉज नोटिस दिया था, अधिकारी ने जवाब दाखिल किया है जिससे सरकार संतुष्ट नहीं है। राजस्थान के उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने प्रदेश में नई सड़कों के साथ खराब सड़कों को विश्व स्तरीय बनाना राज्य सरकार की प्राथमिकता बताते हुए कहा कि अगले एक वर्ष में मौजूदा नॉन पैचेबल और पूरी टूटी सड़कों को ठीक करवाकर उन्हें विश्व स्तरीय बनाएंगे। श्रीमती दिया कुमारी मंगलवार को निर्माण भवन में आयोजित सार्वजनिक निर्माण विभाग की समीक्षा बैठक को संबोधित कर रही थी। उन्होंने कहा कि यदि हम सबने मिलकर इस काम को शत प्रतिशत सफल कर दिया तो यह आम जन के लिए बहुत बड़ी सहूलियत होगी। उन्होंने कहा कि नीचे से ऊपर तक के सभी अधिकारी पूरा जोर सड़कों की गुणवत्ता पर केंद्रित करें। राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन की एड हॉक कमेटी को लेकर नया विवाद खड़ा हो गया है। श्रीगंगानगर जिला संघ के सेक्रेटरी विनोद सहारन ने एड हॉक कमेटी के सदस्य धर्मवीर सिंह शेखावत और रतन सिंह पर कांग्रेस के एजेंट के तौर पर काम करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा, यह दोनों भ्रष्टाचार कर खिलाड़ियों का सिलेक्शन कर रहे हैं, राजस्थान के युवा खिलाड़ियों का भविष्य खराब कर रहे हैं। ऐसे में इन दोनों को हटाने के साथ ही इनके खिलाफ निष्पक्ष जांच की मांग को लेकर अब मैं मुख्यमंत्री और खेल मंत्री से शिकायत करूंगा।
जालौर जिला कलेक्टर डॉक्टर प्रदीप के गावड़े ने मंगलवार की शाम करीब छह बजे जिला कारागृह का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने कैदियों को मिल रही व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान जिला कारागृह कैदी क्षमता से अधिक पाए गए। जिला कलेक्टर डॉक्टर प्रदीप के गावड़े के जिला कारागृह पहुँचने पर पुलिस के जवानों द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। जिला कलेक्टर ने जिला कारागृह में बंदियों से कारागृह की व्यवस्थाओं, उनकी दिनचर्या व उन्हें मिल रही सुविधाओं के संबंध में जानकारी लेते हुए व्यवस्थाओं को लेकर कार्मिकों को आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने बीमार बंदियों के उपचार के लिए कारागृह में चिकित्सा व्यवस्था के संबंध में जानकारी ली। जयपुर ज्वेलरी शो के 2024 संस्करण की तैयारियों को लेकर मंगलवार को होटल जयपुर मैरिएट में एग्जीबिटर्स मीट आयोजित की गई। इस वर्ष की थीम रूबीज रेयर, रॉयल और रिवर्ड है। शो 20 से 23 दिसंबर तक Jaipur exhibition and convention centre Sitapura में होगा, जिसमें 1200 से अधिक बूथ होंगे। जेजेएस के आयोजन समिति के चेयरमैन विमल चंद सुराना ने बताया कि जेजेएस ने 22 सालों में उल्लेखनीय ऊंचाइयाँ हासिल की है। उन्होंने कहा कि इस बार शो में रूबी को प्रमोट किया जाएगा। मानद सचिव राजीव जैन ने कार्यक्रम का विस्तृत प्रेजेंटेशन देते हुए व्यवस्थाओं पर प्रकाश डाला और बताया कि इस साल बूथों की संख्या सतासठ से बढ़ाकर 1200 की गई है, जो अब तक की सबसे बड़ी संख्या है। बीकानेर में फीडर रखरखाव, पेड़ों की कटाई छटाई के लिए आज बुधवार को सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े दस बजे तक कई स्थानों पर विद्युत आपूर्ति बाधित रहेगी। बिजली कंपनी बी के ई एस एल के अनुसार पिंजरा पोल गौशाला, नया शहर पानी की टंकी, एम एम ग्राउंड के पीछे का एरिया, रिलायंस टावर डीटीआर के पास, ईदगाह बड़ी मस्जिद के सामने, पुष्करना स्टेडियम के पीछे की एरिया में लाइट गुल रहेगी। बांसवाड़ा शहर में श्री लक्ष्मी नारायण महायज्ञ और भागवत कथा महोत्सव आज बुधवार से शुरू होगा। इसके अंतर्गत भागवत कथा 21 से 27 नवंबर तक प्रतिदिन दोपहर 1 बजे से शाम 5 बजे तक होगी। इसमें श्रीमद जगत गुरु द्वाराचार्य अग्रमूल का पीठाधीश्वर स्वामी राजेंद्र दास कथा वाचन करेंगे। लेकिन इससे पहले महोत्सव के शुभारंभ अवसर पर पहले दिन 20 नवंबर को दोपहर 2 बजे कुशल बाग स्थित सिद्धनाथ महादेव मंदिर से विशाल एवं भव्य शोभा यात्रा निकलेगी, जो शहर के मुख्य मार्गों से होकर लालीवाल मठ पहुंचकर संपन्न होगी। इसमें साधु संतों, अखाड़ों, भजन मंडलियों, कलश यात्रा, झांकियों आदि का समावेश होगा और हजारों की संख्या में श्रद्धालु हिस्सा लेंगे। पंजाब के सीएम भगवंत मान ने मंगलवार को 19 नवंबर को संगरूर में नवनिर्वाचित 422 पंचायतों के पंचों को शपथ दिलाई। इस मौके पर उन्होंने पंचों से कहा कि आप गाँव के डेवलपमेंट से जुड़े प्रस्ताव पास करें, उन्हें फंड की कमी नहीं आने दी जाएगी। कोई पंच या सरपंच कांग्रेस या किसी अन्य दल का भी हो, वह सीधे मेरे पास आए। मैं मुख्यमंत्री सारे पंजाब का हूँ, हमारे लिए हमारे सबसे महत्वपूर्ण है। वहीं उन्होंने कहा कि जो पंचायतें सर्वसम्मति से चुनी गई हैं, उन्हें 5 लाख की सरकार राशि देगी। इस पैसे को पंचायतें अपनी मर्जी से गांवों के विकास में कहीं भी खर्च कर सकती है। आज 18 अन्य जिलों में भी पंचों को शपथ दिलाई गई, जबकि जिन 4 जिलों में विधानसभा उपचुनाव हो रहे हैं, वहां पर शपथ समारोह बाद में होगा। फिलहाल बड़ी खबरों में इतना ही। ताजा खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।